Hello everyone, welcome to Adda247। मेरा नाम है शुभम श्रीवास्तव। <clears throat> जुड़ चुके हैं हम लोग यहाँ पर शून्य से शिखर तक की सीरीज में, जहाँ हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों मशीन इनपुट, बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक Reasoning में। और अगर ये टॉपिक समझ में आ जाए तो ये बात मान करके चलिए कि पाँच नंबर हमारे पक्के हो जाते हैं। ओके, तो चूंकि आप सभी को पता है कि हमारे शून्य से शिखर की सीरीज में आप सभी लोगों को यहाँ पर टॉपिक वाइज कोर्स कंप्लीट किया जा रहा है। ओके, और दोस्तों हम जानते हैं कि अभी तक हम लोगों ने जितने भी चीज़ें डिस्कस करी हैं यहाँ पे, और उसकी बेहतर तरीके से एक प्लेलिस्ट भी आप सभी के सामने है। तो आप अगर किसी भी टॉपिक में कोई भी इश्यूज आ रहा है कंसेप्ट्स का, जी हाँ, तो आप इस प्लेलिस्ट से उस कंसेप्ट्स के फोबिया को दूर कर सकते हो, डाउट को दूर कर सकते हो। तो चलिए गाइस फटाफट जुड़ते हैं, और आज का सेशन वाकई में बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। और मशीन इनपुट जिनको लगता है बहुत टफ है या हमको नहीं आता, तो आज आपको देखने को ये मिलेगा कि हाँ हम कर सकते हैं यार, डेफिनेट सी बात है कि हम कर सकते हैं। तो चलिए guys let's start with me और शुरू करते हैं आज के सेशन को। फर्स्ट ऑफ ऑल जितने लोग भी चैनल पे नए हैं डू सब्सक्राइब दोस्तों, ताकि मेरा वीडियो या फिर और भी वीडियोस जो आपके बैंक के एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है आपको मिल सकें दोस्तों। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। अगर एक व्यक्ति चाहिए जगाने के लिए तो डेफिनेटली आप यहाँ पर आ, काम कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ सबसे पहले यहाँ पर, तो मैं सबसे पहले यहाँ पर पूछना चाहूँगा कितने सारे लोग इस बार SBI PO में बैठने जा रहे हैं? एक बार प्लीज़ फटाफट आ, आ, मेरे को कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कितने लोग SBI PO में बैठने जा रहे हैं इस बार, जो एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है। कितने ऐसे लोग हैं भाई, फटाफट बताएंगे कितने सारे ऐसे लोग हैं जो इस बार SBI PO का एग्जाम देने जा रहे हैं, फटाफट बताइए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो सो गाइज यहाँ पर जितने लोग भी, पहली बात तो यहाँ पर जान लें जिनके पास भी अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं है, ठीक है ना, प्रैक्टिस के लिए आपके पास ई बुक्स नहीं है, तो आप सभी को मैं कहूँगा, या फिर कोई इंडिविजुअल कोई लाइव कोर्स चाहिए, लाइव क्लास चाहिए, या फिर इन सब के लिए एक आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए, तो आप Adda247 के एप्लीकेशन के द्वारा स्टोर पर जाकर के आप जो चाहें वो परचेस कर सकते हैं। और बहुत सारा फ्री कंटेंट भी है, इसके लिए आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। Y261 कोड आप यूज़ कर सकते हैं जब आप कोई भी चीज़ परचेस कर रहे हो फॉर अ हैवी डिस्काउंट मेरे दोस्तों, ठीक है। बता दूं कि NIACL जिन लोगों ने पर्टिकुलर यहाँ पर प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है उन सभी लोगों को जो जिनको मेंस यहाँ पर देना है, ठीक है, जीए भी है इसमें, याद रखिए गुरुजी जीए वाला पुराना पोस्टर है तो वो भी है यहाँ पे, है ना। तो बाईस नवंबर से शुरू होने जा रहा है मेंस का बैच, जहां पर लाइव मॉक डिस्कशन होगा। प्राइस बहुत कम रखी है, 527 रखी है मेरे दोस्तों। तो आप जितने लोग भी हैं ये पर्टिकुलर ये बैच आप एनरोल कर सकते हैं। और एन आई ए सी एल की हमारी मेंस की स्पीड टेस्ट भी आ चुकी है, आ जाके एनरोल कर सकते हैं ओनली ऑन 303, ओके, 307। अगर बात करें यहाँ पर तो SBI PO जितने लोग भी इस बार एग्जाम देने जा रहे हैं, सबसे पहले टेस्ट सीरीज भाई साहब यहाँ पर आप लोग लगा के जाइएगा, मॉक लगा कर जाइएगा, अदरवाइज वहाँ पर आपको प्रॉब्लम आती है। अगर मॉक लगा लेते हैं ना तो आपकी स्पीड ही बढ़ जाती है, इस बात को याद रखना। बहरहाल कुछ भी आप लेने जा रहे हैं तो वाई टू सिक्स वन कोड है, एक रेफरल कोड है जिससे आपको डिस्काउंट मिलेगा। आज के सेशन पर चर्चा करते हैं जो कि काफ़ी विशेष है। आज का जो सेशन हमारा ये MACHINE INPUT है, ठीक है। MACHINE INPUT से बेशक अगर हम बात करें यहाँ पे तो 2000 अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर 18 की, तो SBI PO में आपका MACHINE INPUT का प्रश्न भी पूछा गया था, क्लियर है। मेंस के लिहाज से तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ही, वहां तो ये मिलना ही मिलना है। लेकिन अगर हम बात कहें कि अगर प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्या, हाँ, तो कोडिंग फॉर्म में हमारा MACHINE INPUT एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि 2018 में बिल्कुल आपके SBI PO ने ही आप सभी के लिए MACHINE INPUT रखा था मेरे दोस्तों। तो आइए बात करते हैं, शुरू करते हैं आज के इस किस्से को, MACHINE INPUT को मेरे दोस्तों, ठीक है। कंसेप्ट पे बात करेंगे एक एक चीज, पहले हम कंसेप्ट पे बात करेंगे फिर हम क्वेश्चंस पे जाएंगे मेरे दोस्तों। कंसेप्ट अगर आपने बेहतरीन तरीके से समझा है तभी आप क्वेश्चन को उड़ा सकते हैं, अदरवाइज आप क्वेश्चन आपको उड़ा देगा, ठीक है। चलो बहुत फ्रैंक वर्ड्स में अगर बात की जाए, ठीक है। सबसे पहले चलते हैं कंसेप्ट्स की ओर, ठीक है। तो सबसे जरूरी बात होता है कि आ, हम आजकल MACHINE INPUT टाइप्स की बात करें कि कितने टाइप के MACHINE INPUT हम देखते हैं यार, है ना। पहले तो एक ही MACHINE INPUT देखते थे कि आपको एक इनपुट दे रखता था और उस इनपुट में, उस इनपुट में आप सभी लोगों को या तो लेटर या तो फिर नंबर की बात करता था, ठीक है। और कुछ स्टेप बना देता था, कुछ स्टेप बना देता था और उन्हीं स्टेप को देखते हुए हमें वहां पर क्या करना होता था, एक और हमें एग्जाम्पल के फॉर्म में एक इनपुट देता था, उसी के बिहाफ पे क्वेश्चन पूछता था। तो पहले उस इनपुट को इन स्टेप्स में अरेंज करते थे और फिर जो भी क्वेश्चन करता था उन स्टेप को देखकर हम लोग कर देते थे। लेकिन आज अगर हम बात करें types of asking questions in MACHINE INPUT, तो गाइस क्या क्या है आइए बात करते हैं। भैया टाइप की मैं बात करूं यहां पर तो देखिएगा, आपको बता दूं मैं, केवल लेटर बेस्ड, केवल लेटर बेस्ड आपको यहां पर MACHINE INPUT, ठीक है। दूसरा आपका डिजिट बेस्ड, डिजिट बेस्ड, ठीक है। तीसरा लेटर और आपका डिजिट मिक्स, ठीक है ना, क्वेश्चन मिल जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो आप सभी को यहां पर कोडेड फॉर्म में, किसमें, कोडेड फॉर्म, अगर हम बात कहें यहाँ पे कि छोटे छोटे से बॉक्स आपको बनाकर दे देता है और उनमें कुछ नंबर लिख देता है और फिर नीचे स्टेप और वहां पर कंक्लूड करता जाता है, step 1, step 2, step 3, something else, coded form में आपको मिल जाता है कुछ, ठीक है। और उसके अलावा अगर हम देखें यहाँ पे तो और भी क्या चीज़ें नहीं आपको देखने को मिल रही हैं, तो मैं बता दूं आप सभी लोगों को यहाँ पर आ, आप सभी को बॉक्स फॉर्म में, बॉक्स फॉर्म में जो कि एक मेंस लेवल पे पूछता है, बॉक्स फॉर्म में MACHINE INPUT, ठीक है।
बॉक्स फॉर्म में MACHINE INPUT, ठीक है, और आपका MACHINE INPUT condition के साथ भी पूछता है। तो ये कुछ ऐसे टाइप आ चुके हैं, ठीक है ना, विद कंडीशन आपसे क्वेश्चन भी पूछता है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब मेरे दोस्तों, MACHINE INPUT का लेवल बहुत अच्छा हो चुका है। MACHINE INPUT में बहुत सारी चीजें यहाँ पर प्रैक्टिकल की गई हैं, ठीक है ना। और अगर हम बात कहें कि ये जो MACHINE INPUT है दरअसल यहाँ पर है क्या, है ना, तो आइए इस पे बात हम लोग करते हैं। यार मान लो, सपोज करो कोई भी मशीन अगर है, इस पे अगर हम सबसे सपोज कोई भी हमारा कंप्यूटर है, हमें उसमें प्रिंट आउट करना है, क्लियर है। तो जब हम कोई कमांड, मतलब कि हम यहाँ पर कोई कमांड इस पे लगाते हैं, इनपुट जब कोई इसमें देते हैं, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस पी इनपुट हमने दिया, तो अब इस पे हम लोग अपेक्षा करते हैं आउटपुट आने की। जो इनपुट दिया वही आउटपुट तो नहीं आएगा, सिंपल सी बात है। हमने जो इनपुट दिया हुआ है उससे हम यहाँ पर आ, ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कुछ यहाँ पर आउटपुट आए, ठीक है। तो आउटपुट जो आता है वो यहाँ पर स्टेप के फॉर्म में आता है। सपोज करिए अगर हम बात करें कि अगर मान लीजिए यहाँ पर हमने किसी भी कंप्यूटर में सपोज करिए कि वहां पर हमने उसको इनपुट दिया, कंट्रोल प्लस पी कमांड दिया, किस लिए दिया मेरे दोस्तों, कि हम यहां पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वहां से क्या मिले हमको, वहां पर प्रिंट आउट मिले बाहर। तो वो प्रिंट आउट होने की जो प्रोसेस है ना, वही स्टेप्स में यहां पर चलती है, ठीक है, वही स्टेप्स में यहां चलती है। फाइनली हम लोगों को क्या मिल जाता है, फाइनली मान लो हमको मिल गया यहाँ पर प्रिंट आउट हमारा मिल गया, तो हमारा जो प्रोसेस हो गया वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। किसी भी मशीन को जब हम कोई इनपुट देते हैं, कमांड देते हैं, तो उससे एक्सपेक्ट करते हैं आउटपुट की मेरे दोस्तों। तो आउटपुट यहां पर क्या होता है, कुछ स्टेप्स में हमको मिलता है। तो वो स्टेप हमारे यहां पर आउटपुट को आ, पाने के लिए वहां पर जो प्रोसेस होता है वो कुछ स्टेप्स में होती हैं। वही स्टेप्स को हम बनाने के बाद जब फाइनल हमारा स्टेप बन जाता है, प्रोसेस पूरी हो जाती है, हम कहते हैं भाई आउटपुट हो गया। क्लियर है बात की नहीं यहाँ पर? और क्या कहते हैं कि भैया इस पर्टिकुलर प्रोसेस को बनाने के लिए इतने स्टेप रिक्वायर्ड थे, तीन चार पांच व्हाटएवर कितना। क्लियर है बात की नहीं यहाँ पर? तो ये सबसे पहले समझिए कि आखिर होता क्या है मेरे भाई, ठीक है ना, MACHINE INPUT, ठीक है। तो letter base, digit base, letter and digit mix, coded form, box form, condition coding, तो बहुत सारे मतलब कोड आपके इस MACHINE INPUT का पार्ट है। आजकल जो मैक्सिमम देखा जा रहा है तो यहां पर MACHINE INPUT के साथ साथ यहां पर MACHINE INPUT के साथ साथ आपको यहां पर कोडिंग का रोल यहां पर खासा देखने को मिल रहा है। क्लियर है, कोडिंग का ट्रेंड यहां पर खासा देखने को मिल रहा है। ऐसा करने से कहीं ना कहीं यहां पर जो एक कोडिंग का एक मिक्सचर है एक MACHINE INPUT के साथ, ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन क्रिएट करता है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। ठीक है, ठीक है, चले बढ़े आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं यहां पर MACHINE INPUT के पर्टिकुलर यहां पर क्या क्या मतलब कि यहां पर हम कह सकते हैं कि प्रोसेस होते हैं, ठीक है, आइए वो देखते हैं, ठीक है, किस किस तरीके से हम चीजों को अरेंज करते हैं MACHINE INPUT। आइए हम बात करते हैं। बेसिकली अगर हम बात करें यहाँ पे तो MACHINE INPUT को हम दो पर्टिकुलर भागों में यहाँ पर बांटते हैं, ठीक है।
पहला जो होता है हमारा, समझना, पहला जो हमारा होता है दैट इज अरेंजमेंट. क्या होता है? अरेंजमेंट। बहुत आपको शालीनता से समझाऊंगा। मैंने क्या बोला, अब ये जो चीजें आपको मिल रही है ना, ये आपको मेंस मतलब कि आपको पेड वाली चीजें मिल रही हैं। क्या जो हम पेड में कहीं ना कहीं आप सभी को देते हैं ना, वो हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रहे हैं केवल इस बैच के लिए। इसलिए सीरियस होकर के आप चीजों को पढ़िए, बहुत भला होने वाला है, आपका वादा है। पहला होता है हमारा यहाँ पर क्या, अरेंजमेंट, और दूसरा हमारा यहाँ पर क्या होता है, समझना, शिफ्टिंग। क्या होता है यहाँ पर? शिफ्टिंग। क्या होता है यहाँ पर? शिफ्टिंग। क्लियर है बात करनी यहाँ पे? अब ये बात को बेहतर तरीके से आप समझेंगे कैसे, आइए हम आपको समझाते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है ना। अरेंजमेंट और यहाँ पर शिफ्टिंग का प्रोसेस क्लियर है। अरेंजमेंट का जो प्रोसेस है वो एक्चुअल हमको आप, आप हमारे एग्जामिनेशन में मिलता है, है ना। शिफ्टिंग की बात की जाए तो ये हमको हमारे एग्जामिनेशन में नहीं मिलता है। क्लियर है बात करनी यहाँ पे। या फिर हम इसको एक नाम और दे सकते हैं, शिफ्टिंग की जगह शफलिंग, शफलिंग कह सकते हैं, ठीक है ना, शफलिंग कह सकते हैं, ठीक है, ये भी सही है, अरेंजमेंट एंड शफलिंग। तो बेसिकली हम यहाँ पर अरेंजमेंट को ही पर्टिकुलर यहाँ पर देखते हैं हमारे एग्जामिनेशंस में। तो हम शफलिंग की अगर बात कहें यहाँ पे, तो ये क्या डिफरेंस है हमारा यहाँ पर अरेंजमेंट और शफलिंग का, क्या डिफरेंस यहाँ पर है, समझना मेरे दोस्तों, ठीक है ना। सबसे पहले अगर बात की जाए अरेंजमेंट क्या होता है, क्लियर है। तो अरेंजमेंट हमारा क्या होता है ये समझना। मान लीजिए किसी कमरे में, सपोज करिए उस घर में कोई फंक्शन मान लीजिए होना, शादी वादी का घर है। अब हमने कहा किसी को बुलाकर, भाई काम करो, जाओ उस रूम में जितना भी वहां पर बिखरा हुआ कुर्सी पड़ा हुआ है सबको अरेंज करो। तो अब वो जब गया अरेंजमेंट करने वहां पे, तो हो सकता है कि वो एक बार में एक कुर्सी को उठा के रख रहा हो, अरेंज कर रहा हो, या फिर अगर रजनीकांत है तो वहां पर एक साथ दो कुर्सी भी उठा के रख सकता है। क्लियर है। वो जब उस काम को शुरू करेगा तो उसके पास टारगेट क्या रहेगा कि इन चेयर्स को अरेंज करना है, व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो जब वो अरेंज करना शुरू करेगा तो हो सकता है कि एक बार में एक, मतलब एक स्टेप में एक कुर्सी अरेंज करें या फिर एक स्टेप में दो कुर्सी अरेंज करें मेरे दोस्तों। तो यहां पर धीरे धीरे करते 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 फाइनली अरेंजमेंट हो जाएगा। फाइनली क्या हो जाएगा? अरेंजमेंट हो जाएगा मेरे भाई, क्लियर है। और जब फाइनली अरेंजमेंट हो जाएगा तो बोलेगा आपसे अगर के सुनो साहेब, बोले के, बोले कि कुर्सी अरेंज हो गई। तो अरेंजमेंट एक ऐसा प्रोसेस है, अरेंजमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जिसका अंतिम स्टेप होता है, मतलब कि जो प्रोसेस कहीं ना कहीं जाकर के रुकता है, कंप्लीट होता है। लेकिन जो सफलिंग एक प्रोसेस होता है वो प्रोसेस कभी खत्म ना होने वाला प्रोसेस होता है, क्योंकि वो सफल होता रहता है, सफल होता रहता है, यहां से यहां सफल, यहां से यहां सफल, यहां से यहां सफल। तो ये सफलिंग का प्रोसेस हमारे पर्टिकुलर यहां पर सिलेबस में नहीं है। हमारे सिलेबस में क्या होता है, हमारे सिलेबस में अरेंजमेंट होता है। अरेंजमेंट से ही क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि आपका जो शफलिंग पार्ट होता है वो आसान होता है। क्या होता है? आसान होता है मेरे दोस्तों। डन डन, क्लियर है बात करनी यहाँ पे, समझिएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। शुरू करें, शुरू करें, चलो शुरू करते हैं। तो ये मशीन इनपुट का पार्ट हमारा हो गया, मतलब जहां पर बात किसकी थी, अरेंजमेंट की, ठीक है।
अब मुद्दे की बात आती है कि सर आपने एक बात तो बढ़िया बता दी कि अरेंजमेंट एक ऐसा प्रोसेस होता है जो कभी ना कभी जाकर के रुकता है। सिंपल सी बात है। मान लो मैं यहाँ पर कह दूं कि आपके सामने कुछ भी दिया हुआ है, यहाँ पर आ, से सपोज मैं कोई input रख लेता हूँ और उस input में मान लीजिए यहाँ पर मान लीजिए ये हमने input ले लिया और इस input में मान लीजिए मैंने कुछ लेटर्स रख दिए है ना, मान लीजिए रख दिया यहाँ पर क्या सी ए है ना, और यहाँ पर क्या ई और यहाँ पर क्या और आपका डी रख दिया और ये आपका बी रख दिया, सपोज करिए। अब अगर आपको कहा जाए कि इस पर्टिकुलर दिए गए input में आप एक एक लेटर को अरेंज करते रहिए और एक बना दीजिए, क्या यहाँ पर आपका असेंडिंग ऑर्डर बना दीजिए, इंक्रीजिंग ऑर्डर लगा दीजिए। तो जब आप अरेंज करना शुरू करेंगे तो भाई पहले ए को लाएंगे, फिर बी को लाएंगे, फिर सी को लाएंगे, फिर डी को लाएंगे, फिर ई को लाएंगे। अरेंजमेंट आपका क्या होगा कि एक स्टेप में जाकर कंप्लीट होगा। बोलो हाँ है ना, होगा सर, क्लियर है। तो ये होता है हमारा अरेंजमेंट, क्लियर है। अब हम बात करें अरेंजमेंट में भी दो पहलू होते हैं, अरेंजमेंट में भी दो चीजें होती है, क्या क्या होती है बहुत गौर से सुनना, ठीक है ना। ये मैं फिर से बोल दूं कि ये सारी चीजें आपको ऐसी मिल रही हैं जो लिटरली जिसके लिए आपको पे करना होता है, लेकिन मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहा हूं, समझना। अरेंजमेंट में दो चीजें होती हैं, पहला क्या होता है फिक्सिंग, लिखते चलना, नोट्स बनाते चलना मेरे भाई, ठीक है ना। पहला क्या होता है यहाँ पर फिक्सिंग होता है, क्या होता है फिक्सिंग होता है, और दूसरा यहाँ पर क्या होता है शिफ्टिंग होता है। ये लिख लो दोनों चीजें, ये दोनों चीजें यहां पर लिख लो। पहला होता है फिक्सिंग, दूसरा होता है शिफ्टिंग। क्लियर है बात करिए यहाँ पे। आपने अगर कभी गौर किया, अगर मैं फॉर एग्जांपल दूं यहां पर कि अरेंजमेंट में आखिर फिक्सिंग क्या होता है और शिफ्टिंग क्या होता है, सर ये बताइए। सुनो, मान लीजिए किसी आप थिएटर में जाते हैं, मान लीजिए आप किसी थिएटर में जाते हैं, वहां पर यह है कि जो जहां चाहे वहां बैठ सकता है। क्लियर है बात करनी यहाँ पे, ठीक है। तो अब मान लीजिए यहां पर भाई साहब एक बैठे थे जिनका नाम था ए। अब चूंकि ये यहां पर बैठ चुके हैं तो अगला जो आएगा वो कहां पर आएगा, इनको क्रॉस करता हुआ यहां पर बैठ जाएगा या फिर जहां उसको बैठना हुआ। क्लियर है। अब जो अगला आएगा वो यहां पर क्रॉस करता हुआ यहां पर बैठ जाएगा, मतलब इनको डिस्टर्ब नहीं करेगा। This is the fixing pattern. किसी भी input के बिहाफ में अगर मैंने कह दिया, लिखा हुआ है हमारा यहां पर क्या, मैंने कह दिया सपोज करिए यहां लिखा हुआ है सी ए डी बी और सी लिखा हुआ है, सी डी और यहां पर क्या ई लिखा हुआ है, सी ए ई बी और यहां पर डी लिखा हुआ लिख दिया। अब मैंने कहा सबसे पहले स्टेप में यहां पर सबसे छोटा एलिमेंट आना चाहिए, तो सबसे छोटा एलिमेंट यहां पर कौन है, ए आएगा। सबसे छोटा एलिमेंट कौन है, ए है, समझना बात को। अब पहले स्टेप में आपने यहां पर यह काम कर लिया कि पहले स्टेप में कौन आ गया, ए आ गया, बाकी क्या हो जाएंगे वैसे ही रख दो, जैसे हैं उनको वैसे ही रख दो। अब अगले स्टेप में क्या होगा, ए से बड़ा आएगा। तो अब अगले स्टेप में जैसे ही मैंने यहां पर ए से बड़ा आएगा वाली बात कही तो ए अपना उसी स्थान पर रखा, वो हिला नहीं, बोला जिसको आना है मेरे बगल में, मैं नहीं हिला भाई साहब। क्लियर है बात करनी यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, बी बगल में आ जाएगा, बोलो आएगा नहीं आएगा। बाकी सब यहाँ पर क्या आ जाएंगे, सी यहाँ पर आ गया, और फिर यहाँ पर क्या आपका जो ये दिया हुआ ई यहाँ पर आ गया, और ए के बाद ए आया और यहाँ पर जस्ट वेट बी आया, सी आया, ई और यहाँ पर डी आ गया। डन आया कि नहीं आया? अब अगले स्टेप में यहाँ पर क्या हो जाएगा, समझते चलना। अगले स्टेप में अब चूंकि ए आ चुका है, अगले में बी आ चुका है, अगले में सी आएगा। कौन आएगा? सी आएगा। तो मेरे दोस्तों देखो, ये दूसरे वाले में जब अगले में सी आएगा, तीसरे वाले में, वो तो दूसरे वाले में ही आ चुका है। कहां आ चुका है? दूसरे वाले में ही आ चुका है। तो ये ए अपनी जगह ही फिक्स रहेगा, बी अब अपनी जगह फिक्स हो गया, सी अगर आ चुका है दूसरे वाले में ही, तो इसका मतलब हमने काम नहीं किया और हमारे ऊपर जिम्मेदारी थी कि हर स्टेप में आपको एक काम तो करना ही पड़ेगा, एक काम तो करना ही पड़ेगा, एक बंदे को आपको लाना ही पड़ेगा। तो सी तो ऑटोमेटिक यहां पर रखा हुआ है, तो मैं कहा अरे यार ये तो ऑटोमेटिक रखा हुआ है, मैं कहा काम तो करना नहीं पड़ा, लेकिन मालिक ने देख लिया, अरे सुनो वो तो पहले से रखा था, जा एक बोरी फिर से लेकर के आ। इसका मतलब क्या हुआ, ये आपका हो गया सेल्फ अरेंज एलिमेंट जो कि पहले से रखा हुआ था, लेकिन उस स्टेप में आपको एक काम और करना पड़ेगा, मतलब आपके द्वारा एक काम होना पड़ेगा, आपको अरेंज करना पड़ेगा। यहां पर आपको क्या लाना पड़ेगा, डी लाना पड़ेगा। क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे? तो कहने का मतलब मैं यहां से क्या समझाना चाह रहा हूं कि जो फिक्सिंग का प्रोसेस होता है ना बच्चा, वो आपका कोई भी अगर एलिमेंट किसी भी इनपुट, इनपुट के बिहाफ में स्टेप में अगर आया है तो वो अपनी जगह पे फिक्स हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, नहीं हिलेगा। और जब नहीं हिलेगा इसका मतलब क्या हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड फिक्सिंग का process, that is called fixing का प्रोसेस। इज दैट क्लियर? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, ठीक है ना। अब जो शिफ्टिंग का प्रोसेस होता है वो ये होता है, सुनो, मान लो कि ये पर्टिकुलर किसी आ, ऐसे नॉर्मल टॉकीज में गए, है ना, और वहां पर क्या हुआ कि वहां पर ये हुआ कि एक भाई साहब यहां पर बैठे हुए थे, ए बेहतरीन पॉपकॉर्न लेकर के बैठे हुए थे, बेहतरीन पॉपकॉर्न लेकर बैठे हुए थे। अब आता है इतने में बी, तो बी की भैया तानाशाही चलती है, ए बिड़ू किनारे खिसक ले, इसको बोला किनारे खिसक ले, तो अब क्या करेगा, अब चूंकि जो अगला एलिमेंट आने वाला है वो इसका मान लीजिए इससे बड़ा गुंडा है, क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे, अरे वो बोला चल किनारे निकल ले, तो अब इसको किनारे निकलना पड़ेगा, अब इसको किनारे निकलना पड़ेगा, तो ए कहां पर, यहां पर आ जाएंगे और यहां पर कौन आएगा, बी आएगा। मतलब पहले ए आकर बैठ गए। अब हुआ यूं कि भैया तुम जो है, चूंकि ये शिफ्टिंग का प्रोसेस है, तो अगला जो आएगा इससे बड़ा वाला है भाई साहब, वो उसे किनारे निकल ले, इसको किनारे ढकेल दिया, खुद वहां पर बैठ गया। अब मान लो आने वाला है सी, अब वो तो है भाई साहब दादा भाई, वो, वो क्या बोलते हैं, इनसे भी भारी और इनसे भारी, तो इनने कहा किनारे निकल ले बेड़ू, क्लियर है। तो क्या हुआ, ये किनारे आ गए, तो ए यहां पर बेचारा आ गया और बी बेचारा यहां पर आ गया और यहां पर क्या आ गया, सी आ गया। तो हर एक पर्टिकुलर स्टेप में जब कोई नया एलिमेंट आएगा तो वो भाई साहब कहेगा एक किनारे निकल ले, क्लियर है। दिस इज कॉल्ड शिफ्टिंग का प्रोसेस, क्लियर है, दिस इज कॉल्ड शिफ्टिंग का प्रोसेस। और शिफ्टिंग के प्रोसेस में मेरे दोस्तों यहां पर गुंडागर्दी चलती है, यहां पर कोई भी नया एलिमेंट आता है उसको किनारे लात मार के किनारे कर देता है, भाई निकल लो। अब डी मान लो अगर आएगा तो डी का मतलब डाकू, तो डाकू जब आएगा तो इनको सबको बोलेगा किनारे निकल ले भाई, ठीक है। तो फिर उस हिसाब से ए यहां पर आ जाएगा और बी हमारा यहां आ जाएगा, सी यहां, और दादा भाई कहां बैठ गए, यहां पर बैठ गए। This is called process of shifting, is that clear? ये रहा हमारा दो प्रोसेस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग इसे नहीं समझ पाते हैं। अब मैं जो समझाने जा रहा हूं, अब मैं जो समझाने जा रहा हूं ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्लियर है? शुरू करें, आइए बताते हैं, ठीक है। अब मैं जो समझाने जा रहा हूं समझना। अब दोस्तों होता क्या है, शिफ्टिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है, आपने क्या देखा था अभी यहां पर? फिक्सिंग देखा था। ये क्या है? फिक्सिंग। बोलो हाँ सर ये फिक्सिंग है, बोलो हाँ सर ये फिक्सिंग है। अब फिक्सिंग के प्रोसेस में क्या हुआ कि ए बी और सी ऑटोमेटिक यहां पर आ, था ही, तो सी को लाना नहीं पड़ा, ऑटोमेटिक वो क्या हो गया, अरेंज हो गया। ये ऑटोमेटिक अरेंज एलिमेंट बोला जाता है, जो ऑटोमेटिक मतलब अपनी जगह खुद मतलब जाकर के अपनी जगह फिर ले लें कि हाँ भाई मैं अपने आप यहां पर हूं, इसे बोलते हैं अरेंज नहीं किया, ऑटोमेटिक अरेंज हो गया। क्लियर बात करनी, यहां पर सेल्फ अरेंज हो गया वो। लेकिन आप किसे लाए थे इसके अलावा, वो आपके क्या बोलते हैं स्टेप नंबर थर्ड में डी को लाना पड़ा था, क्योंकि एक काम तो करना पड़ेगा बॉस। और ई कहां खिसक गया यहां। तो आपने यहां पर यह देखा कि तीसरे स्टेप में यहां पर जो आपका ई है वो क्या हो गया, ऑटोमेटिक अरेंज हो गया। क्यों? क्योंकि यहां पर देखो प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है A B C D E. तो आपने देखा कि फिक्सिंग के केस में, समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं कि फिक्सिंग लिख लेना कहीं भाई साहब, कहीं लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिक्सिंग के केस में आपको कम से कम एक सेल्फ अरेंज एलिमेंट जरूर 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 मिलेगा, यह बात याद रखना। लेकिन अब मैं जो बताने जा रहा हूं यह बहुत ही कैडी चीज है, मजेदार चीज है मेरे दोस्तों, आपको काफी मजा आएगा इसको पर्टिकुलर यहां पर देखने में। क्लियर है? अब बात आती है सर कि सर आखिर ऐसा पता चल जाए कि कौन कौन फिक्स होने वाले हैं, देखते साथ पता चल जाए तो मजा आ जाए। मैं कहा हाँ मजा तो बेटा मुझे भी चाहिए। क्लियर है? मजा तो मुझे भी चाहिए। तो देखो भाई यहां पर आपने देखा सी भी आपका सेल्फ अरेंज एलिमेंट था और ई भी सेल्फ अरेंज एलिमेंट था, तो सी और ई के लिए आपने काम नहीं करना पड़ा। तो ये पांच जो स्टेप आपके एलिमेंट थे, हर स्टेप में एक एक एलिमेंट आ रहा था। तो बताओ कंप्लीट करने में कि वो सारे लोग यहां पर आपका क्या बोलते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में लग जाएं, असेंडिंग ऑर्डर में लग जाएं, कितने स्टेप की रिक्वायरमेंट थी? वन टू थ्री। कितने स्टेप की रिक्वायरमेंट थी? थ्री। बोले सर पांच थे वो तो। मैंने कहा सुनो, दो सेल्फ अरेंज हो गए, दो क्या हो गए, सेल्फ अरेंज हो गए मेरे भाई, ठीक है ना। Is that clear? सब क्या हो गए, सेल्फ अरेंज हो गए। कौन से? ये सी और यहां पर ई वाले। अब मुद्दे की बात है, अब मैं समझाने वाला हूं कि फिक्सिंग के केस में ही केवल सेल्फ अरेंज होता है, शिफ्टिंग के केस में सेल्फ अरेंजमेंट आपका नॉर्मली नहीं होता है। कब होता है वो भी बता के जाऊंगा, लेकिन अब मैं बताने जा रहा हूं यहां पर ये वाली चीज बहुत गौर से समझना कि सर सेल्फ अरेंज एलिमेंट जो आप बता रहे हैं, क्या हम लोग ये पहचान सकते हैं कौन सा सेल्फ अरेंज एलिमेंट है आपके इनपुट को देख करके? तो मैं वही तो बताने जा रहा हूं बॉस कि इनपुट को देख करके क्या हम लोग सेल्फ अरेंजमेंट यहां पर बता सकते हैं। आइए बात करते हैं, ठीक है ना। चलिए, जब कभी भी जब कभी भी हमने यहां पर आ, कोई भी अरेंजमेंट करना है, वो अकॉर्डिंग टू द एग्जाम्पल, जो एग्जामिनर ने एग्जाम्पल दिया हुआ है ना, कि आप जो एग्जाम्पल दिया है उसी के अकॉर्डिंग हमें अरेंज करना है। क्लियर है? और, और यहां पर अरेंज क्या दिया था एग्जाम्पल, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है ना। तो गाइस यहां पर क्या हुआ, ए को एक नंबर सबसे छोटा है, सबसे पहले आया, ए को एक नंबर, डन। बी को दो नंबर, सी को यहां पर तीन नंबर और चार यहां पर डी को, पांच यहां पर ई को। बोलो क्लियर बात करनी यहां पर। अब हमेशा याद रखना, पता कैसे करेंगे सर कि फिक्सिंग का है? अरे बाबू ऐसे पता करेंगे क्योंकि हर स्टेप में देखो ये ए यहां पर धाक जमा के बैठा हुआ है, ये फिक्स हो चुका है फेविकोल से, इसका मतलब ये क्या है, फिक्सिंग का प्रोसेस। ये क्या है, फिक्सिंग का यहां पर प्रोसेस है मेरे भाई, ठीक है। अब सुनो, फिक्सिंग के प्रोसेस में हमेशा याद रखना, जीवन भर याद रखना कि जो पहला एलिमेंट होता है ये होता है सेल्फ अरेंज एलिमेंट। लिख लो कहीं कहीं लिख लो कि in the case of fixing always the first element of any input is fixed, self arrange element. Clear है बात करनी यहाँ पे? तो यहाँ पर देखिए ये पहला हमेशा क्या होगा, हमेशा लिख लो ऑलवेज क्या होगा, सेल्फ अरेंज एलिमेंट होगा। और दूसरा जो सेल्फ अरेंज एलिमेंट हो सकता है वो होता है हमारा हाईएस्ट वैल्यू। किसे मिली है 5, किसे मिली है ई, ये होगा आपका सेल्फ अरेंज एलिमेंट। इस प्रकार से हमको यहां पर दो क्लू मिल गया कि गुरुजी दो चीजें यहां पर सेल्फ अरेंजमेंट होती हैं, पहला किसी भी इनपुट का पहला एलिमेंट और दूसरा जिसे हाईएस्ट नंबर मिला हो वो कौन है, ई। ये याद रखना हमेशा फिक्सिंग के केस में ये दोनों चीजें हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना, कभी भी दिक्कत नहीं होने वाली है। बोलो मजा आया? ठीक है, ठीक है, हम्म, क्लियर है? बोलो हाँ क्लियर है भाई। चलो बढ़े आगे की तरफ। अब सुनो, ये तो था मेरे भाई फिक्सिंग का केस, ठीक है ना। और फिक्सिंग के केस में क्या होता है, सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है। क्या होता है, सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है। लिख लेना एटलीस्ट एक सेल्फ अरेंज एलिमेंट जरूर होगा। अब सर यहां पर एक किस सिचुएशन में होगा, एक इस सिचुएशन में होगा कि मान लीजिए कि आपका ये पहला वाला ई होता तो ई दो तरह की यहां पर खाना पूर्ति कर रहा है। कौन कौन सी, पहली बात तो ये पहला एलिमेंट है, क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे। दूसरी बात यहां पर ये सबसे बड़ा एलिमेंट है, सबसे हाईएस्ट वैल्यूएबल एलिमेंट है। सो गाइस इस केस में यहां पर क्या होता है, केवल एक ही सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है कि वही जो आपका हाईएस्ट वैल्यूएबल है वही आपका पहला एलिमेंट भी है। क्योंकि हमें पता था सेल्फ अरेंज एलिमेंट के लिए कि पहला जो एलिमेंट होता है वो सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है और जो हाईएस्ट वैल्यू होता है वो सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है। दोनों क्वालिटी इस पहले वाले में अगर आ गई मान लीजिए तो यहां पर एक ही सेल्फ अरेंज एलिमेंट हमको यहां पर मिलता है। क्लियर बात की नहीं यहाँ पे। अब चलते हैं, ये तो हमारा हो गया फिक्सिंग, ये तो क्या हो गया हमारा फिक्सिंग का प्रोसेस था। फिक्सिंग के प्रोसेस में क्या था, सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है। अब हम बात यहां पर करने जा रहे हैं, अब हम बात यहां पर करने जा रहे हैं किसकी, कि सर जी यहां पर जो आपका, अ, शिफ्टिंग होता है क्या इसमें सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं होता? तो मैंने कहा नहीं होता। एक कंडीशन होती है जहां पर होता भी है, वो कंडीशन मैं आपको बताऊंगा, जानने के लिए बने रहिए। वो कंडीशन मैं आपको बताऊंगा, जानने के लिए बने रहिए, ठीक है बेटा। इतना बेसिक तुमको कोई नहीं पढ़ाएगा, इतना बेसिक तुमको कहीं कोई नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि यहां पर इस क्वेश्चन, अ, टॉपिक को छूने के लिए दिमाग के साथ साथ आपके कंसेप्ट्स और आपकी नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट मायने रखती है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं यहां पर मान लीजिए हम, अ, शिफ्टिंग की तरफ, कि शिफ्टिंग में सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं होता। सर कैसे, आओ दिखाएं कैसे। और अगर ये चीज सीख गए तो याद रखना कि आपके पास जादू आ जाने वाला है, ठीक है। कैसा हम सिखाते हैं, क्या टेंशन ले रहे हो, ठीक है।
Input यही सेम ले लूंगा मैं, इनपुट यही सेम ले लूंगा जो यहां पर रखा हुआ है, सी ए ई बी और ये डी सेम ले लिया। और मैंने कहा कि मुझे यहां पर आ, फाइनल क्या चाहिए अरेंजमेंट, मैंने कहा फाइनल मुझे चाहिए अरेंजमेंट यहां पर क्या, असेंडिंग ऑर्डर में या फिर आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में चाहिए ये लेटर, या अल्फाबेटिकली मुझे चाहिए लेफ्ट टू राइट, समझना, ठीक है। अब मान लीजिए यहां पर आ, अगर मैं बात कहूं यहां पर, अबे कहां गया भाई, चलो मान लीजिए मैं अगर कहूं यहां पे कि मुझे इंक्रीजिंग ऑर्डर पे चाहिए, तो सबसे पहले सुनना कि शिफ्टिंग में क्या होता है, गुंडा राज होता है। अगर मान लो तुम सबसे पहले क्या, अगर शिफ्टिंग लगाना चाहते हो तो कैसे फाइनल चाहते क्या हो, हम चाहते हैं A B C D E, बोलो सब यही चाहते हैं, बोलो हाँ सर यही चाहते हैं। क्या चाहते हैं सर, यही चाहते हैं। तो अगर ए बी सी डी चाहते हो तो सोचो अगर ए सबसे पहले आ गया तो दूसरा गुंडा जब बी आएगा तो इसको तो किनारे कर देगा ना। इसका मतलब सर आप यहां पर अगर ए बी सी डी चाहते हैं तो उल्टा ऑर्डर चलिए, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर चलिए, मतलब यहां पर घटते क्रम में चलिए, मतलब सबसे पहले किसे लाएंगे, ई को लाएंगे। किसे लाएंगे आप, ई को लाएंगे। किसे लाएंगे, ई को लाएंगे मेरे भाई। और जब सबसे पहले ई यहां पर आ गया तो लाजमी ही बात है कि यहां पर सी और यहां पर ए और यहां पर बी और डी बिल्कुल ऐसे ही आ जाएंगे। बोलो आए कि नहीं आए? जी हाँ बिल्कुल आए। अब ई को ये सात समुंदर पार करके आना पड़ा है, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो ये आपका अब ई के बाद कौन आता है, डी आता है, तो मैंने डी को यहां पर रख दिया। क्योंकि आपको पता है कि अगला जो आएगा वो बगल में खिसका देगा, तो ई कहां खिसक गया, यहां पर खिसक गया। इसकी जगह पे कौन आ गया सर, डी आ गया। क्लियर है? तो आपका डी आया, फिर यहां पर ई, फिर यहां पर सी, फिर यहां पर ए, फिर यहां पर बी। देखिएगा कोई भी सेल्फ अरेंज एलिमेंट मिले तो बताइएगा, ठीक है। अब आपका कौन आएगा यहां पर, अब चूंकि समझिएगा, अब यहां पर हुआ क्या है कि सबसे पहले कौन आया था, ई आया था, ठीक है। अब यहां पर कौन आ गया, अब यहां पर आ गया डी। तो अब जो सी होगा वो कैसे आएगा, सी इनको पार करके आएगा, बोलो हाँ है ना। तो पार करके आएगा मतलब वो अपनी जगह पे तो है नहीं वो, क्योंकि वो क्या हो चुका है वहां पर, उसके पहले कौन आ चुके हैं, डी ई आ चुके हैं ना। तो सी हमारा यहां आया, फिर डी आया, फिर यहाँ ई आया, फिर यहाँ ए, फिर यहाँ पर बी आया। अब कौन आएगा, बी आएगा। तो बी पार करके आएगा मेरे भाई सात समुंदर। तो बी यहाँ आ गया, सी यहाँ आ गया, डी यहाँ आ गया, ई यहाँ आ गया और ए हमारा यहाँ आ गया। अब फाइनल यहां पर देखा जाए तो यहां पर स्टेप नंबर फाइव भी लेना पड़ा। ए आ गया, बी आ गया, सी आ गया, डी आया, ई आया। मेरे बच्चे यहां पर कोई भी हमको सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं मिला, कोई भी हमको यहां पर सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं मिला। यही खासियत होती है शिफ्टिंग के प्रोसेस की। अगर आपको कहीं भी एग्जाम्पल ऐसा मिल रहा हो कि कोई भी एलिमेंट जो कि पहले स्टेप में आया वो बगल में अगर शिफ्ट हो रहा है तो समझ जाना ये प्रोसेस शिफ्टिंग वाला है और इस प्रोसेस में सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं होगा। अब बात आती है रेयरेस्ट द रेयर कि क्या हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो वो कंडीशन मैं बताने जा रहा हूं कि हो सकता है क्या, और अगर हो सकता है तो कब हो सकता है। सुनो, अगर यही वाला ई अगर इस जगह पर होता, कहां पर होता, यहां पर होता, और सी हमारा यहां होता, तो सोचिए सबसे पहले आपको यहां पर किसे लाना पड़ा, ई को लाना पड़ेगा ना, वो तो ऑटोमेटिक अरेंज है, वो क्या है, ऑटोमेटिक अरेंज है। बस इस सिचुएशन में आपका शिफ्टिंग का केस जो होता है वो सेल्फ अरेंज एलिमेंट यहाँ पर शो करता है, अदरवाइज कोई भी कंडीशन नहीं है कि जब आपको, जब गुंडा राज वाला पैटर्न चल रहा हो तो आपको वहां पर चीजें क्या हो, सेल्फ अरेंज एलिमेंट हो मेरे भाई। I hope की बात आप समझ पाए होंगे, I hope की बात आप समझ पाए होंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया शिफ्टिंग का प्रोसेस, ये हो गया फिक्सिंग का प्रोसेस। फिक्सिंग के प्रोसेस में कम से कम एक सेल्फ अरेंज एलिमेंट जरूर होता है, लेकिन शिफ्टिंग के प्रोसेस में कोई सेल्फ अरेंज एलिमेंट नहीं होता है। कंडीशन सप्लाई, कंडीशंस कौन सी कि भैया मान लो पहला एलिमेंट जो लाना वो उसी जगह पर रखा हो, वो उस केस में आपका क्या बन जाता है, समझ रहे हो ना। अब हम चलते हैं यहाँ पर आगे की तरफ। I hope कि ये जो कंसेप्ट थे, एक ये वाला कंसेप्ट और ये वाला कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप शिफ्टिंग के केस में, अब आप शिफ्टिंग के केस में किसी भी input को देख करके आप बता सकते हो कि इसमें कितना स्टेप बनेगा। ये मेरा वादा है आप सभी लोगों से, आप बता सकते हो कितना स्टेप यहां पर बनेगा, क्योंकि हर स्टेप में आप देखो कितना एलिमेंट आ रहा था, एक एक एलिमेंट आ रहा था ना, ई फिर डी फिर सी। याद रखना शिफ्टिंग के केस में अगर हर स्टेप में एक एक एलिमेंट आ रहा है तो लाजमी सी बात है, ऐसे पकड़ेंगे इसको कि मान लीजिए एक एलिमेंट, क्या पकड़ेंगे, एक एलिमेंट मान लो आ रहा है एक स्टेप में, तो यहां पर टोटल कितने एलिमेंट है, दो तीन चार पांच, तो पांच एलिमेंट कितने में आएंगे, पांच स्टेप में आएंगे। बोलो क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे, बोलो क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे। अब एक चीज और समझना, मान लीजिए शिफ्टिंग के केस में एक बार में दो एलिमेंट आ रहे हैं, एक आ रहा है यहां से, दूसरा आ रहा है यहां से। फिर सुनना, मान लीजिए दो एलिमेंट आ रहे हैं एक ही स्टेप में, अगर मान लो उस input में दिए गए जो टोटल एलिमेंट है, मैंने कहा मान लो बारह है, कितने हैं, बारह है, कितने हैं, मान लो बारह है, कितने हैं, बारह है। तो लाजमी सी बात है कि दो एलिमेंट अगर एक स्टेप में आ रहे हैं तो जो बारह एलिमेंट हैं हमारे, जो बारह एलिमेंट है वो कितने स्टेप में आएंगे, सर सिंपल है सर, सिक्स स्टेप में। कितने में आएंगे, सिक्स स्टेप में आ जाएंगे। तो आपको शिफ्टिंग के प्रोसेस में कभी भी ये फाइंड आउट करना हो भैया कि कितने स्टेप आएंगे, तो देखते साथ आप बता दोगे कि भैया यहां पर इतने स्टेप आएंगे, काम खत्म। बोलो बोलो, डन डन, ठीक है। बहुत बेसिक मैंने समझा दिया यार, इतना बढ़िया तुमको कोई भी नहीं समझा पाएगा। मैं फिर से तुमको दावा करता हूं इस चीज का, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं। अब यहां पर हम सबसे पहले किसी भी क्वेश्चन को देखते साथ सबसे पहले हमारी ड्यूटी ये होती है कि सर आखिर इस पर्टिकुलर क्या बोलते हैं कि दिए हुए हमारे एग्जाम्पल में आखिरकार क्या लॉजिक चल रहा है, फिक्सिंग चल रहा है समझना, या फिर यहां पर आपका शिफ्टिंग चल रहा है। सबसे पहली ड्यूटी हमारी ये होती है, सबसे पहली ड्यूटी हमारी होती है शिफ्टिंग चल रहा है कि यहां पर फिक्सिंग चल रहा है। तो आप कैसे पहचानेंगे दोस्तों, तो देखो यहां पर स्टेप नंबर वन पे यहां पर आपके input में वॉर था और यहां पर क्या बॉम्ब आ गया। अब देखो bomb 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 bomb, मतलब कौन है, फिक्स हो गया। क्या हो गया, फिक्स हो गया। और जब फिक्स हो गया तो इसका मतलब ये क्या चल रहा है, फिक्सिंग का प्रोसेस चल रहा है। क्या चल रहा है बच्चों, फिक्सिंग का प्रोसेस चल रहा है। और जब फिक्सिंग का प्रोसेस चलता है, याद रखना मेरे दोस्तों, तो वहां पर हमको किसी भी पर्टिकुलर, अ, अरेंजमेंट को बनाने के लिए ये देखना होता है कोई सेल्फ अरेंज एलिमेंट तो नहीं है। एनीवेज, पहला हमारा काम फिक्स हो गया। सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि क्या चल रहा है, टाइप फिक्सिंग है कि शिफ्टिंग है। तो हमने देखा पहला काम हमारा हो गया, हमने ये चेक कर लिया फिक्सिंग चल रहा है। क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं दूसरा काम। दूसरा काम यह होता है मेरे दोस्तों, ये देखना कि आखिर जो अरेंजमेंट हो रहा है वो वन साइडेड हो रहा है या फिर टू साइडेड हो रहा है। याद रखना मेरे दोस्तों, ये दूसरा काम होता है, ठीक है ना। आप दूसरा काम क्या देखते हो, वन साइडेड अरेंजमेंट हो रहा है कि टू साइडेड, यहां और यहां दोनों से तो नहीं आ रहा है। तो देखा हमने यहां पर बॉम्ब, बाकी यहां पर देखो war, pistol, gun, army, bullet, fight, missile, नहीं, केवल वन साइडेड अरेंजमेंट है। क्या है? वन साइडेड अरेंजमेंट है, वन साइडेड अरेंजमेंट है। ये भी हमको देखना होता है लल्लू लाल, ठीक है ना। ये भी हमको देखना होता है कि कौन सा अरेंजमेंट है, वन साइडेड है कि टू साइडेड है, ठीक है बेटा। चलो आगे की तरफ चलते हैं। अब तीसरा काम क्या होता है, अब थर्ड काम होता है लॉजिक। आखिर लॉजिक क्या आ रहा है जो यहां पर आपका, अ, एलिमेंट अरेंज हो रहा है। तो बॉम्ब आया सबसे पहले, क्या आया? बॉम्ब। फिर क्या अगले वाले में मिसाइल आया, फिर क्या अगले वाले में पिस्टल आया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, लास्ट वाली लाइन को देख सकते हो, bomb, missile, pistol, gun, war, bullet, fight, army. अब आपको देख करके बताना होगा कि अगर पहले बॉम्ब आया तो क्या लॉजिक है, मिसाइल आया क्या लॉजिक है। अब क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग यहां पर पहले लेटर को यहां पर कंबाइन करते हैं कि बी है, फिर यहां पर एम है, फिर यहां पर पी है। हमने देखा सर ये ना आपका असेंडिंग चल रहा है ना डिसेंडिंग चल रहा है। अब इसके तुरंत बाद हम लोग यहां पर क्या करते हैं, आखिरी लेटर को भी मुद्दा बनाते हैं, आखिरी लेटर को भी मुद्दा बनाते हैं। तो देखो यहाँ पे बॉम्ब का आखिरी लेटर क्या है, बी, मिसाइल का आखिरी लेटर क्या है, ई, फिर यहाँ पर क्या है आखिरी लेटर एल, यहां पर क्या है एन, यहां पर आर, यहां पर टी, यहां पर टी और यहां पर वाई। ये जो चल रहा है वह चल रहा है अल्फाबेटिकल। क्या चल रहा है? अल्फाबेटिकली बढ़ रहा है, मतलब कि बी, फिर उसके बाद यहां पर ई, फिर एल, फिर एन, आर। अब टी चूंकि यहां पर दो दिए हुए, कितने दिए हुए हैं? टी दो दिए हैं। कभी भी जब आपको एक जैसा पैटर्न मिल जाए, मतलब कि दोनों टी और टी अगर दिए हैं तो कौन पहले आएगा, तो आप वहां पर क्या कर सकते हैं, अल्फाबेटिकली फर्स्ट लेटर से अप्रोच कर सकते हैं। देखो यहां पर इसमें बुलेट है, उसमें फाइट है, तो इसमें बी छोटा है तो बी वाला पहले ले लिया गया, एफ बी से बड़ा है तो बाद में लिया गया, और आर्मी हमारा लास्ट में आ गया। तो अब बताओ मेरे को कि ये जो आपका हमारा लॉजिक था ये कंफर्म हुआ कि नहीं हुआ। तो लॉजिक डन और यहां पर लॉजिक डन, क्लियर है। लॉजिक हमारा क्या चल रहा है, अकॉर्डिंग टू लास्ट लेटर। क्या चल रहा है, टू लास्ट लेटर। क्या चल रहा है, अकॉर्डिंग टू लास्ट लेटर। ये लॉजिक आना बहुत जरूरी है, अगर ये लॉजिक नहीं आया तो आप कुछ कर ही नहीं पाते हो फिर, क्लियर है। जैसे लॉजिक आपका पता हुआ, जैसे आपका लॉजिक पता हुआ, अब आप धावा बोल देंगे किस पे, जो भी उसने हमको कहा हुआ है। देखो लिखा हुआ है six step is the last step, ये कहलाता है अरेंजमेंट का प्रोसेस। जो शफलिंग का प्रोसेस मैंने बताया था कि नहीं आता है, उसमें लिखा होता है कि एज सो ऑन, कि अभी प्रोसेस जारी है, क्लियर है। हमारे इसमें क्या आता है, केवल अरेंजमेंट आता है, क्लियर है। क्या आता है, अरेंजमेंट आता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए, अब इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये बात करते हैं। मान लीजिए ये दिया हुआ हमारा input, क्या दिया हुआ, ये दिया हुआ, दिया हुआ input हमारा, ठीक है।
अब आप क्या करेंगे, according to the last letter T R D E G N K और क्या लिखा हुआ है, ई लिखा हुआ है। तो लास्ट लेटर के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर क्या दीजिए, नंबर दे दीजिए। मैं आपको सिखाता हूं, अब ये मत करना कि आप बनाने लगो, पूरे स्टेप बनाने लगो, ठीक है ना। मैं आपको सिखाता हूं कैसे हम यहाँ पर शॉर्ट अप्रोच से इसको निकाल सकते हैं। हाँ, अगर मान लीजिए एक इनपुट के बिहाफ में पांच क्वेश्चन पूछे हुए हैं तो आप एक काम कर सकते हो, आप इसका फटाफट यहाँ पर स्टेप बना लो, फटाफट स्टेप बना लो, वो ज्यादा बेनिफिशियल रहता है, याद रखिएगा। अब यहां पर बात आती है सर कि अकॉर्डिंग टू हम लास्ट लेटर यहां पर अगर अरेंज करें तो सबसे पहले यहां पर हमारा कौन आएगा, कौन सबसे छोटा है जरा मेरे को बताना मेरे भाई, डी सबसे छोटा है, तो पहले नंबर पे क्या गया, डी आया कि नहीं है। दूसरे नंबर पे यहाँ पर कौन आएगा हमारा, यहाँ पर ई आएगा। अब देखो दो ई है, यहाँ भी ई है और यहाँ भी है, तो पहले कौन है, पी आएगा, तो यहाँ पर ये हो गया दो और यहाँ पर कितना हो गया हमारा, यहाँ पर तीन, बोलो आया कि नहीं आया। अब इसके बाद क्या आएगा हमारा, यहाँ पर जी आएगा, तो जी यहाँ पर देखो ये कितना हो गया, चार, हुआ कि नहीं हुआ। अब इसके बाद यहाँ पर कौन आएगा, ये पांच, ठीक है, फिर यहाँ पर ये छह, फिर यहां पर ये क्या सात, और फिर यहां पर क्या ये आठ। अब पॉइंट समझना, मुद्दा समझना, मुद्दे की बात समझना, ठीक है बेटा। याद रखना, सिखाए थे हम तुमको कि फिक्सिंग के प्रोसेस में, बोलो किसके प्रोसेस में, फिक्सिंग के प्रोसेस में, चूंकि यहां पर क्या चल रहा है, यहां पर चल रहा है फिक्सिंग का प्रोसेस, क्योंकि यहां पर bomb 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 हो गया है, फिक्स चल रहा है ना। तो यहां पर समझना आपको सिखाए थे कि हमेशा याद रखना कि फिक्सिंग के प्रोसेस में पहला एलिमेंट जो होता है वो क्या होता है, सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है, और हाई, हाईएस्ट वैल्यूएबल नंबर, और ये हाईएस्ट वैल्यूएबल नंबर भी है। तो ये भाई साहब एलिमेंट दो तरह की नेचर को पूरा कर रहा है। पहला कर रहा है कि यहां पर ये पहले नंबर पे है और दूसरा कर रहा है कि हाईएस्ट वैल्यूएबल। इसका मतलब यहां पर ये क्या हो जाएगा, सेल्फ अरेंज एलिमेंट हो जाएगा। बाकी कितने स्टेप यहां पर बनेंगे तो देखो भैया एक दो तीन चार पांच छह सात, आंसर लगा दो मेरे भाई सात, ए नंबर बिल्कुल यहां पर सही है। बोलो कुछ करा क्या मैंने, कुछ किया क्या, मेरे कंसेप्ट अच्छे थे, मैंने कंसेप्ट अप्लाई किया और आंसर यहां पर बता दिया। बोलो क्लियर है बात करनी यहाँ पे, बोलो क्लियर है बात करनी यहाँ पे। भाई चीजें करने से होती हैं, बेहतर लगाओ तो लाइक बटन पे प्रेस कर देना। चीजें करने से होती हैं, जो पहले से स्टार्टिंग से इसको देख रहा होगा ये समझ गया होगा सर क्यों यहां पर इसको काट दिए गुस्से के मारे, क्योंकि सर जी आपको हम बताए थे यहां पे कि फिक्सिंग के प्रोसेस में हमेशा याद रखना कि पहला जो एलिमेंट होता है वो हमारा सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है और जो हाईएस्ट वैल्यू होता है वो सेल्फ अरेंज एलिमेंट होता है। लेकिन अगर पहले वाले में ही दोनों क्वालिटी हुई कि पहला भी है और हाईएस्ट वैल्यूएबल भी है, तो भाई वहां पर एक ही सेल्फ अरेंज एलिमेंट होगा। और आपने यहां पर देखा मेरे दोस्तों कि यहां पर भाई साहब आपका पहला है और हाईएस्ट वैल्यू भी है, इसका मतलब क्या कर दो, टाटा बाय बाय बोल दो। मतलब कितने बचे, जितने बचे एक दो तीन चार पांच छह सात, ये हो गया हमारा आंसर यहां पर। सर क्या चाहिए भाई, क्या चाहिए भाई बताओ। जिसने भी स्टार्टिंग से ना देखा हो जाके देख लेना, क्योंकि वो बहुत गहराइयों से समझाया, तभी आप 47 हो रहा, कोई क्वेश्चन यहाँ पर नहीं हो पाया, केवल इसको छोड़ करके, ठीक है ना। तो उस गहराई को समझने के लिए आप उस चीज को जरूर देखना मेरे दोस्तों, बहुत दिल से शिद्दत से मैंने आपको बताया है, ठीक है ना। आगे की तरफ बढ़ा जाए, आगे की तरफ बढ़ा जाए। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर कह रहा है कि ये जो दिया हुआ है हमारा इनपुट, इसके बिहाफ में कह रहा है यहाँ पर ये स्टेप दिया हुआ है, कह रहा है बताइए which step number would be the following output. ये जो आउटपुट दिया हुआ है बताना है किस नंबर का आउटपुट है।
बताना है किस नंबर का आउटपुट है। हमें बस क्या करना है, हमारा जो इनपुट था वो कॉपी में एक बार उतार लेना है। और कॉपी के अकॉर्डिंग आपको याद होगा कि यहाँ पर डी सबसे पहला, इसको पहला नंबर दिया था, फिर यहाँ पर ई है, यहाँ पर इसको दूसरा नंबर दिया था, क्योंकि आपका दो ई यहाँ भी ई है और यहाँ भी ई है, अकॉर्डिंग टू अल्फाबेटिकल हम जा रहे हैं। यहाँ पर जो आपका पी पहले पड़ता है और टी बाद में पड़ता है, तो अकॉर्डिंगली यहाँ पर दो इसको पेज को और तीन यहाँ पर टसल को देंगे। फिर यहाँ पर कौन सा चार, चौथा, चौथा ये आ जाएगा, पांचवा हमारा ये आ जाएगा, छठा ये आ जाएगा, सातवां ये और आठवां ये। अब कह रहा है बताना मेरे को कि ये जो दिया गया है ये कौन से नंबर का है, तो मैं कहा रुको रुको जरा, सबसे लेटेस्ट कौन है, ये वाला है, डी वाला। और डी वाला जो लास्ट में है उसे कितना नंबर हम लोगों ने दिया है सर, पहला ही नंबर हमने दिया हुआ है। क्या नंबर दिया हुआ है, पहला ही नंबर दिया हुआ है। अब अगर मान लो ये पहला होता, समझना बहुत गौर से समझना कि मान लो अगर ये पहला होता, चूंकि ये कौन सा है हमारा फिक्स वाला पॉइंट है, क्या है, फिक्स वाला पॉइंट है, तो ठीक है, तो ये पहला हो गया डी, दूसरा क्या हो गया हमारा ई, और तीसरा क्या हो गया हमारा ई। बोलो क्लियर है यहां तक भाई? पहला ये हो गया जो यहां लिखा हुआ है, दूसरा चूंकि ये फिक्स हो रहा है ना, तो ये अपनी जगह में जब पहला आया होगा तो ये फिक्स हो गया होगा, क्लियर है। फिर दूसरा यहाँ पर ई दिख रहा है, तीसरा फिर यहाँ पर ई दिख रहा है, लेकिन जो आ, चौथा था वो हमारा ड्राइंग था, लेकिन यहाँ पर ये नहीं आया, यहीं से हमने काट दिया, मैंने काट दो। बाकी अब क्या करेंगे यहाँ पर, बाकी यहाँ पर देखो सजेस्ट बिल्कुल वैसे ही आ गया, पॉपुलर बिल्कुल वैसे ही आ गया, आ, ये तो आ चुके हैं एक दो और तीन, और ड्राइंग देखो ये आ गया, लॉगिन देखो ये आ गया, अटैक देखो हमारा ये आ गया। इसका मतलब कौन से नंबर का स्टेप है, एक दो तीन, तीन नंबर का स्टेप है, काम खत्म भाई। तीसरे नंबर का स्टेप है, कहानी खत्म। बोलो भैया कोई दिक्कत बा? कौनो दिक्कत नहीं बा, कौनो दिक्कत नहीं बा। बहुत आसानी से हमने चीजों को यहाँ पर निपटा दिया मेरे दोस्तों, आसानी से चीजों को हमने यहाँ पर निपटा दिया। हमको नहीं लगता किसी को बर्डन लगा होगा, किसी को भी बर्डन लगा होगा हमको नहीं लगता मेरे दोस्तों, ठीक है ना। बेहतरीन तरीके से समझ में आया कि नहीं है, ठीक है ठीक है। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर ये, ठीक है, एक क्वेश्चन हमारा यहाँ पर ये है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, मैं बस केवल समझाऊंगा केवल यहाँ पे, आज हमने केवल कंसेप्ट समझाए हैं, कल हम इस पे बात करेंगे, क्वेश्चंस पे बात करेंगे, तो कल का सफर बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जो बाद में जुड़े हैं मैं गुजारिश करूंगा कि आप लोग स्टार्टिंग से इस सेशन को देख लेना, ये आपके लिए बेशकीमती कोई आपका टॉपिक है, याद रखिएगा, ठीक है ना। अब देखो दो जगह से हो रहा है यहाँ पर, एक हो रहा है देखो यहाँ पर चैट, समझना ऊपर तो कहीं इनपुट में चैट है ही नहीं ना, चैट, और यहाँ से क्या हो रहा है 47, यहाँ तो कहीं 47 है ही नहीं ना, इसका मतलब ये क्या है, ड्यूअल, यहाँ पर क्या हो रहा है, अरेंजमेंट हो रहा है, राइट लेफ्ट से भी हो रहा है और राइट से भी हो रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर कि क्या चल रहा है सर, ये फिक्सिंग है या फिर आपका शिफ्टिंग है। यहाँ से देखा तो ये फिक्सिंग था, क्या था, फिक्सिंग था, क्या था यहाँ से देखा फिक्सिंग था, और यहाँ से अगर देखा जाए तो क्या था यहाँ पर समझना 47, यहाँ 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 से आपका चल रहा है शिफ्टिंग और यहां से चल रहा है हमारा क्या, फिक्सिंग। बोलो क्लियर है बात करनी यहाँ पर, फटाफट बताओ क्लियर है कि नहीं यहाँ पे, जल्दी से बताओ मेरे को, ठीक है ठीक है।
क्या कह रहा है भाई? <clears throat> चलो डन डन डन। अब मुद्दे की बात आती है सर, अरेंजमेंट कैसा हो रहा है। तो मैंने देखा है यहाँ पर जो लेटर का अरेंजमेंट है वो तो हमारा चूंकि फिक्सिंग हो रहा है तो हमने देखा chat, cloud, tiger, office, Instagram, clear है। अब हम पहले वाले को पहले देखते हैं, सी सी फिर टी फिर ओ। नहीं, मैंने कहा सर ये अरेंजमेंट आपका पहले लेटर के अकॉर्डिंग तो नहीं चल रहा, ना इंक्रीजिंग ना डिक्रीजिंग। लास्ट वाले को देखते हैं टी डी आर, नहीं भाई सर इससे भी नहीं चल रहा। अब यहाँ पर एक चीज होती है टोटल नंबर ऑफ लेटर। तो चैट में देखा जाए कितने लेटर हैं, चार। क्लाउड में देखा जाए कितने हैं, फाइव। टाइगर में कितने हैं, फाइव। ऑफिस में कितने हैं, सिक्स। इंस्टा में कितने हैं, ज्यादा हैं, चार, कितने, पाँच, पाँच, चार, नौ, नौ है। तो ये चल रहा है according to the total number of letters in ascending order. अब जब सेम होंगे तो वहां पर उनका पहला लेटर इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखा जाएगा, अल्फाबेटिकली देखा जाएगा, ठीक है ना। तो नंबर कैसा, अ, हमारे जो वर्ड है वो कैसे आ रहे हैं, according to total number of letter बढ़ते क्रम में, चार, पाँच, फिर यहाँ पर पाँच, फिर छह, फिर नौ। अब बात करें यहाँ पर नंबर्स की, बड़ा क्लियर है सर। नंबर सबसे पहले क्या आया, फोर्टी सेवन आया। अब बुद्धि की बात यहां पर यह थी कि गुरुजी कि सेवेंटी थ्री बगल में खिसक गया। मैंने कहा यार ये बताओ अगर खिसक गया बगल में तो क्या लॉजिक हो सकता है। यहां से देखते हैं, अगर देखें यहां से देखें, अगर सेवेंटी, अ, सिक्सटी सिक्स आया, फिर थर्टी फोर आया, फिर ट्वेंटी एट आया। तो ये हम देख रहे हैं ये इवन है और ये क्या है, ऑड है। क्योंकि सबसे पहले आया, मैं क्या चल रहा है नंबर बता दूं आपको यहां पर कि पहले ऑड, ठीक है ना, डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है ना, पहले ऑड डिसेंडिंग ऑर्डर में, फिर आपका चल रहा है इवन डिसेंडिंग ऑर्डर में। आ, सीखने की कोशिश करना। सब डिसेंडिंग ऑर्डर जब ऑड, पहले ऑड को रखा गया फिर इवन रखा गया। तो देखो सेवेंटी थ्री सबसे बड़ा ऑड था ना, तो वो तो सेल्फ अरेंज है भाई, वो तो सेल्फ अरेंज है, तो वो तो वहां पर आपका रखा ही रखा है। तो आप क्या करेंगे, उसको दूसरा लाएंगे आप। तो फोर्टी, सेवेंटी थ्री से छोटा यहाँ पर आपका कौन सा ऑड है, तो देखा यहाँ पर फोर्टी सेवन है। तो देखो सेवेंटी थ्री आपका वहीं रखा रहा और नया कौन आ गया, फोर्टी सेवन। क्लियर है बात? काम सबको करना पड़ेगा, कोई खाली हाथ नहीं बैठेगा। क्लियर है? अब ये हो गया हमारा ऑड। अब बारी आती है यहाँ पर क्या, इवन की डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो देखो यहाँ पर सबसे बड़ा इवन कौन है, यहाँ पर सिक्सटी सिक्स। देखो ये आ गया हमारा, बोलो आया कि नहीं आया, डन सर, ये आ गया। फिर क्या आ गया हमारा यहाँ पर थर्टी फोर, देखो थर्टी फोर आ गया। फिर क्या आ गया ट्वेंटी एट। तो लॉजिक भी हमारा क्लियर हो चुका है, एक तरफ से फिक्सिंग एक तरफ से शिफ्टिंग। याद रखना मेरे दोस्तों, अगर एक तरफ से फिक्सिंग और एक तरफ से शिफ्टिंग अगर चल रही हो तो वहां पर चीजें एज पर शिफ्टिंग ली जाती हैं। इस बात को हमेशा याद रखना। लिख लो कहीं कि अगर एक तरफ फिक्सिंग और एक तरफ अगर चल रहा हो मान लो शिफ्टिंग, तो याद रखना मेरे दोस्तों कि आपको वहां पर जो पैटर्न लेना होता है वो एज पर शिफ्टिंग लेना होता है। ये एक आ, टोटका आप ले लो भाई, है ना, ये आप टोटका ले लो। तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये डबल साइडेड है, ठीक है। तो अब चूंकि डबल साइडेड वाले क्वेश्चंस को मैं अगर अभी समझाने बैठा तो हो सकता है टाइम आगे निकल जाए। और एक काम करते हैं कि आज जितने मेरे दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं या फिर आगे सेशन को देखेंगे, आप लोग एक काम, लॉजिक तो हमने पता कर ही लिया, लॉजिक तो हमने पता कर लिया, कल इसमें हम लोग अटैक कर देंगे। क्लियर है बात करनी यहाँ पे। तो आज जितने दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं, अभी देखना शुरू किए, तो आप स्टार्टिंग से देखना, आपको एक बेहतरीन कंटेंट के साथ एक बेहतरीन कंसेप्ट आपको मिलेगा और इस कंसेप्ट से आप MACHINE INPUT बेहतर कर लोगे, मेरा वादा है। तो आज के लिए फिर केवल इतना ही रखते हैं, आज के लिए केवल इतना रखते हैं। बाकी जब हम कल आएंगे तो हमारे क्वेश्चंस भी हमारे साथ में होंगे, क्वेश्चंस लेकर के आए हूं मैं, बॉक्स वाले क्वेश्चंस भी होंगे हमारे, ये वाले क्वेश्चंस भी होंगे, है ना। तो बस आप सभी से यही कहूंगा मेरे दोस्तों कि आप लोग, अ, इस सेशन को स्टार्टिंग से देख लेना जिन्होंने नहीं देखा है। बाकी आई होप कि आप सभी को समझ में आया होगा, ठीक है ना, ठीक है। अब रिंकी शर्मा तुमको बेटा देखना पड़ेगा सेशन को, आधे से जुड़ करके सेशन नहीं आता है बेटा, क्लियर है। एक बार फिर देखना, एक बार फिर देखना, समझ में डेफिनेटली आएगा, ये मेरा वादा है आप सभी लोगों से, ठीक है। बाकी हम सभी लोग यहाँ पर, अ, यू नो मॉर्निंग में, अ, इलेवन, अ, टेन ए एम जुड़ ही रहे हैं और उसमें जुड़ना भी है, ठीक है। बाकी मैं यही बोलूँगा कि आप सभी लोग जितने भी हैं Bank Maha Pack आप लोग रजिस्टर करा लो, इनरोल करा लो, क्योंकि Bank Maha Pack में अब ये मान के चलो कि, अ, बहुत जल्दी हमारा शिखर आपका लॉन्च होने वाला है, ठीक है ना। महापैक में आपको सब मिल जाएगा, तो Bank Maha Pack आप इनरोल कर लो, क्योंकि उसमें सारी फैसिलिटीज़ हैं उन सारे एस्पायरेंट्स के लिए जो प्रिपरेशन करना शुरू किए हैं। फाउंडेशन बैचेस हैं, टारगेट बैचेस हैं, आपके मेंस के बैचेस हैं, सब फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, ठीक है ना। वन ईयर का अगर आप Bank Maha Pack का सब्सक्रिप्शन ले लेते हो तो आपको उसमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, क्या-क्या एग्जाम कवर होते हैं यार। आपका, आपका SBI PO, IBPS PO, IBPS Clerk पड़ा होगा बहुत सारे लोगों का, ठीक है ना। और मेरे दोस्तों साथ ही साथ यहाँ पर आपका आरबीआई असिस्टेंट, असिस्टेंट आने वाला है, LIC असिस्टेंट आने वाला है, सारी चीज़ें कवर होंगी। तो ये आप यहाँ पर वन ईयर का Bank Maha Pack एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज, ई बुक्स, आपकी लाइव क्लासेस, आपकी, अ, स्पोकन, अ, रिकॉर्डेड वीडियोस, आपको वीडियो सोल्यूशन, सब कुछ मिलता है मेरे दोस्तों Bank Maha Pack में। और यूज़ करना है कोड उसके लिए वाई टू सिक्स वन, जिससे आपको डिस्काउंट भी मिलेगा सबसे ज़्यादा। क्लियर है। उसमें आपके सारे बैचेस आ जाएंगे। देखो उसमें आपके ये वाला बैच भी आ जाएगा जो दिख रहा है यहाँ पर, एन आई सी एल का मेंस भी आ जाएगा, आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। SBI PO का बैच भी है, उसमें आपकी टेस्ट सीरीज भी, IBPS PO का बैच भी, उसकी टेस्ट सीरीज भी, each and everything involve on the, uh, in the Bank Maha Pack, ठीक है। चलो bye bye, take care, God bless you all. अपना ख्याल रखिएगा। किसी भी, uh, पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए कोड वाई टू सिक्स वन लगाना है और सुबह दस बजे जुड़ना ना भूलें। आज का सेशन नहीं देखा जाके एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। Bye bye, take care. Session अच्छा लगा हो तो एक बार सेशन को यहाँ पर लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें।